आप यही सोच रहे होंगे कि हम कहाँ जंगल झाड़ में आ गए हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। अभी हम आ चुके हैं पान की खेती में। शायद आपने पान अगर खाए होंगे तो ज़रूर आप जानते होंगे पान की अ, मतलब कि क्या होती है अहमियत। अभी हम आ चुके हैं पान की खेती में और देख सकते हैं किस तरह से पान जो है ए- एक दिशा से लगा हुआ है, एक तरफ से देख किस तरह से लगा, ऐसा लग रहा है फूल पत्तियों से सजा दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं अ, किस तरह से यहाँ पे घर बना दिया गया है। हम बातचीत करने का हम प्रयास करेंगे कितनी मेहनत लगती है एक पान की खेती करने में, जो कि आप चबा के थूक फेंक देते हैं। क्या नाम है चाचा आपका?
मेरा नाम दशरथ प्रसाद चौरसिया हो।
दशरथ प्रसाद चौरसिया, आप पान की खेती करते हैं?
हाँ, पान की खेती करते हैं।
कितना मेहनत लगता है, कितना दिन लगता है इसको बनने में?
इसको बनाने में किसी दो महीना अढ़ाई महीना लग जाता है समय। गाछ लगने में और गाछ को जवान होने में लग जाता है छः महीना टाइम लग जाता है।
छः महीना।
छः महीना में जाकर के तैयार होता है।
अच्छा, ये जो आप घर टाइप का बनाए हैं, बड़ा आश्चर्य लग रहा है। हम बड़ा मतलब कि देखे तो बड़ा ही आश्चर्य लगा, ये घर टाइप का क्यों बनाया है, आखिर क्या ऐसी ज़रूरत पड़ गई जो कि बाद वन में मतलब घर बनाया है, क्यों आप घर बनाए?
पा, पान के लिए जो है सो न ज़्यादा धूप चाहिए, न ज़्यादा बरसात चाहिए, न ज़्यादा छाइयाँ चाहिए।
हम्म
हल्का हल्का धूप भी इसको चाहिए और हल्का की कई चीज़ें ठंडा भी चाहिए।
हम्म हम्म।
इसीलिए उस पर इसके लिए उस उस पर से बनाया जाता है छावनी छावनी छावनी।
अच्छा, इसी वजह से बना दिए हैं और कहीं ना कहीं ना धूप लगती है ना ज़्यादा ठंड लगती है।
हाँ। ठंडा लगता है, दोनों चीज़ इसको लगता है, ठंडा भी लगता है और धूप भी लगता है।
अच्छा अच्छा, ये जो आप खेती लगाते हैं ये कितने अभी एकड़ में लगाए हैं?
ये अभी की चीज़ एक एकड़ में है।
एक एकड़ में लगाए हैं।
हाँ।
एक एकड़ में जो खेती अभी कर रहे हैं तो कितना लागत लग जाता है अभी?
इसमें चार लाख रुपया लग जाता है।
चार लाख लग जाता है। अच्छा, ये देख सकते हैं, हालांकि ये आप कितने दिनों से कर रहे हैं?
हम तो कि बहुत दिन बचपने से किए हुए हैं, करते हैं।
अच्छा।
अभी भी कर रहा है, बच्चा लोग भी करता हाँ।
अच्छा, बच्चा लोग भी करता है। ये आपका बेटा है। तो ये देख सकते हैं नया युवक है, वो कर रहे हैं, पान की खेती कर रहे हैं। सबसे पहले तो Pramukh Bharat न्यूज़ चैनल में आपका स्वागत है।
मैं सुजीत कुमार चौरसिया, बथुआ बुजुर्ग, समस्तीपुर, मुंशीगाड़ी थाना।
हम्म, जी जी। आ, एक बात बताइए, आप युवा हैं, पान की खेती कर रहे हैं, आपके दादा परदादा पिताजी किए, आपको कैसे मन में आया कि हम भी पान की खेती किए, हमारे दादाजी परदादाजी किए तो हम भी कैसे पान की खेती में घुस जाएं?
नहीं, ये तो पुश्तैनी सब दिन से चलता आ रहा है। आजकल के युवा भी पढ़ाई लिखाई करके इसको छोड़ रहे हैं।
हम्म
हम भी छोड़े हुए थे, लेकिन अचानक आइडिया आया जो नहीं, इसको नया टेक्नोलॉजी के साथ काम किया जाए और इसका फ़ायदा उठाया जाए।
हम्म। क्या टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं, किस तरह का टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करते हैं पान की खेती करने में आप अपने अनु- अनुसार?
जैसे अभी तो हम शुरुआत किए हैं नया सिस्टम, जैसे कि पहले के आदमी कुछ स्प्रे उस्प्रे नहीं करते थे,
हम्म
समय से देखभाल नहीं होता था, इस हिसाब से नुकसान हो जाता था।
अच्छा, जिस हिसाब से एक एकड़ में खेती करते हैं, काफ़ी ज़्यादा मेहनत, एक दिन में कितने लेबर, प्रत्येक रोज़ कितने लेबर लगे रहते हैं?
एक एकड़ में प्रत्येक रोज़ दस लेबर चाहिए कम से कम।
मतलब जब तक ये पान की खेती, जब तक पान की खेती रहेगा तब तक।
जब तक रहेगा तब तक। हाँ सूखा सावन भर भरला भादो बारह महीना।
अच्छा, बारह महीना इसमें लगा रहता है हमेशा, ठंडी और गर्मी में हमेशा, मतलब कि पान का ही खेती होता है इसी में।
हाँ। हाँ ठंडी हाँ हाँ। ज़्यादा ठंडी होगा तो ये ख़त्म हो जाएगा तो फिर उसका ही उस सर्दी के टाइम में इस सब का व्यवस्था करना पड़ता है।
अच्छा, इसमें प्लास्टिक फिर देते होंगे, फिर क्या कर?
नहीं नहीं प्लास्टिक नहीं देते हैं। प्लास्टिक देंगे तो, तो इसी को मोटा हल्का मोटा किया जाता है।
अच्छा, इसी को मोटा कर देते हैं ताकि मतलब सूरज की किरण की रोशनी पड़ते रहे।
पड़ते रहे।
अच्छा, कुछ ये घुमाइए आप हमको, ये देख सकते हैं किस तरह से। अच्छा एक बात बताइए, इस जैसे कि आ, कोई कीड़ा मार दिया, यहाँ पे देख सकते हैं सूख गया है, इसको कैसे आप ठीक करते हैं?
ये ठीक होने वाला नहीं है, गलता का स्प्रे होता है। अभी जो नया लगा है ना, इसी वजह से ये हुआ है, नहीं तो ये पुराना हो गया।
हम्म। अच्छा।
नया वाला ये सब होगा ना तो ये सब नहीं ऐसा होगा।
हम्म।
जो है ना तो बाईस रोज तक के पानी में गिरल अब उस पर से उसको बाईस रोज एक महीना इस सुता करके उसको झाँप दिया जाता है और उस पर से पानी डेली बाई डेली तीन दा चार दा का पानी पड़ता था, तब गाछ लगा है।
जी च, जी चाचा, क्या बोल रहे हैं? जी क्या बोले बाईस रोज से?
उसी में की कहै छै गला है गलता मारा है।
अच्छा, ये जो यहाँ तक आप जो लगाए हुए, ये क्यों लगाए हुए हैं?
इसको कहै छै चढ़ने के लिए इसी पर न लतरेगा ये भुइयाँ में लतरेगा तब तो चलने फिरने में नहीं ना बनेगा।
हम्म। अच्छा।
सीधा इस पर लतरेगा उसके लिए गाछ से।
अच्छा, पान के जो खेती करते हैं नुकसान भी होता है क्या?
और नुकसान तो हल्का फुल्का होबे करता है।
होता है।
हाँ।
हाँ?
सर्दी में पूरा खत्म हो जाता है तो अंदाज़ा मिला सकते हैं।
तो फिर मुनाफा कैसे होता है फिर आपको? जब नुकसान ही होता है, नुकसान होने के बावजूद भी आप खेती कर रहे हैं।
उसी देखिए, इसमें सबसे बड़ी बात क्या है, जो ये खुद का खेती है, अपने खुद से कीजिए, ज़्यादा लेबर लगा के काम कीजिएगा तो इसमें कोई प्रॉफिट नहीं है।
हम्म। हम्म। खुद आप मेहनत कीजिए और खुद
खुद खुद मेहनत कीजिए, दूसरे के खेत में जाने से अच्छा है अपना खेती कीजिए, अपना भरण पोषण कीजिए, उसी में जो मुनाफा आ जाए वही होता है।
वही होता है। ये देख सकते हैं भैया समस्तीपुर में किस तरह से खेती कर रहे हैं। अच्छा, ये कौन सा पत्ता है, मीठा पत्ता है कि बंगला पत्ता है?
हरा पत्ता है,
हरा पत्ता किसको बोलते हैं?
देसी पत्ता, जैसे बंग, बंगले में हरा पत्ता हुआ, बंगले में हरा पत्ता होता है।
अच्छा, बंगले पत्ता हो गया। अच्छा, बंगले में हरा पत्ता, इसको बंगला एक तरह से बोल सकते हैं।
हाँ बंगला बोल सकते हैं।
अच्छा, मीठा पत्ता आप नहीं लगाते हैं क्या?
नहीं, मीठा पत्ता बिहार में नहीं होता है, नहीं जता है बंगला।
मीठा पत्ता बिहार में नहीं होता है, जितना भी होता है बंगला पत्ता होता है। मीठा पत्ता बाहर दूसरे राज्य से आते हैं।
हाँ।
अच्छा, और ये देख सकते हैं बंगला पत्ता लगा हुआ है और आप पान खाते हैं तो आप जानते होंगे पान किस तरह से होता है नहीं होता। अगर नहीं जानते हैं तो आप देख सकते हैं किस तरह से भैया पान की खेती कर रहे हैं। और ये हमारा प्रयास समस्तीपुर से कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आप देख रहे थे Pramukh Bharat रविकांत शर्मा के साथ, मैं आपसे विदा लेता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।